हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. और आज हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं कि इस चैनल पर रीजनिंग की बेसिक से क्लास स्टार्ट होने जा रही हैं, जैसे कि SSC, Bihar SSC, police, RRB, BPSC, LDC, DSSB, LDC, other किसी भी एग्जाम में रीजनिंग आती है तो दोस्तों इस चैनल पे बेसिक से हाई लेवल तक रीजनिंग अवेलेबल होगी, with concept, with example, with question, with PDF. तो पहला चैप्टर आज स्टार्ट करेंगे दोस्तों कोडिंग और डिकोडिंग से। तो कोडिंग और डिकोडिंग स्टार्ट करने से पहले हमको उस कोडिंग और डिकोडिंग के बारे में कुछ दोस्तों पता होना चाहिए। तो कोडिंग और डिकोडिंग में किस तरह से सवाल पूछे जाते हैं या किस किस तरह के कितने प्रकार के कितने प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। कोडिंग और डिकोडिंग से दोस्तों हर एग्जाम में लगभग पाँच प्रश्न पूछे ही जाते हैं, हर एग्जाम में ही पूछे जाते हैं। ठीक है दोस्तों, तो पहला आपका अब इसमें देखते हैं पहला टाइप कौन सा है। ठीक है, तो पहला टाइप आपका कोडिंग और डिकोडिंग का है दोस्तों अक्षर कोडिंग, जैसे कि लेटर कोडिंग। तो लेटर कोडिंग पहला टाइप है आपका। और दूसरा टाइप कौन सा है दोस्तों वो देखते हैं। तो दूसरा टाइप है आपका कौन सा है दोस्तों, दूसरा टाइप है नंबर कोडिंग, नंबर कोडिंग। ठीक है दोस्तों, वीडियो को दोस्तों पूरा अंत तक जरूर देखें। ठीक है, तीसरा टाइप है आपका मिक्स्ड कोडिंग, मिक्स्ड कोडिंग। ठीक है दोस्तों, पहला टाइप और दूसरा टाइप और तीसरा टाइप। मैं आपको दोस्तों पहले पहला टाइप कराऊंगा, फिर दूसरा टाइप कराऊंगा नंबर कोडिंग, फिर कराऊंगा तीसरा टाइप मिक्स्ड कोडिंग। ठीक है, अगर आप इन तीनों टाइपों को कर लेते हैं दोस्तों तो किसी भी एग्जाम में किसी भी हाई लेवल या लो लेवल कैसी भी कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन हो आप आराम से निकाल लोगे। ठीक है, तो जैसे लेटर कोडिंग करेंगे, फिर करेंगे नंबर कोडिंग, फिर करेंगे मिक्स्ड कोडिंग। ठीक है, तो अब हम पहले बात करते हैं लेटर कोडिंग की। तो लेटर कोडिंग को करने से पहले हमको कुछ लेटरों के बारे में नॉलेज होनी चाहिए दोस्तों। ठीक है, जैसे कि लेटरों की प्लेस वैल्यू पता होनी चाहिए हमको, और लेटरों की हमको अपोजिट वैल्यू पता होनी चाहिए। ठीक है, तो लेटरों की प्लेस वैल्यू पता होने के लिए हमको ए टू जेड तक ए बी सी डी को लिखना पड़ेगा। ठीक है, तो जैसे हम बताते हैं आपको लेटरों की प्लेस वैल्यू, तो जैसे दोस्तों पहले A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. तो दोस्तों इनकी प्लेस वैल्यू हमको पता करनी है, तो प्लेस वैल्यू हमको याद होनी चाहिए, तभी हम लेटर कोडिंग को अच्छे से समझ पाएंगे और एक स्मार्ट वर्क के रूप में क्वेश्चनों को कर पाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो हमको पता होना चाहिए ए की प्लेस वैल्यू कितनी होती है दोस्तों, एक, ठीक है, बी की दो, सी की कितनी होती है तीन, डी की कितनी होती है चार, ए की कितनी होती है पाँच, एफ की कितनी होती है छः, ठीक है, और जी की कितनी होती है सात, एच की कितनी होती है आठ, आई की कितनी होती है दोस्तों नौ, जे की कितनी होती है दस, के की कितनी होती है ग्यारह, एल की कितनी होती है बारह, एम की कितनी होती है तेरह और एन की कितनी होती है दोस्तों चौदह, ओ की कितनी होती है पंद्रह, पी की कितनी होती है सोलह, क्यू की कितनी होती है सत्रह और आर की कितनी होती है अठारह, एस की कितनी होती है उन्नीस, टी की कितनी होती है बीस और यू की कितनी होती है दोस्तों इक्कीस, ठीक है, बी की कितनी होती है बाईस और डब्लू की तेईस और एक्स की कितनी होती है चौबीस, ऐसे ही वाई की कितनी होती है पच्चीस और जेड की कितनी होती है छब्बीस। ठीक है दोस्तों, अब आपको ये वैल्यू, आपको प्लेस वैल्यू पता होनी चाहिए। अगर ये पता नहीं है तो आपको बहुत टाइम लगेगा और आप पेपर में बहुत कुछ मिस कर देंगे। ठीक है दोस्तों, अगर ये वैल्यू आपको पता नहीं है तो। तो चलो देखते हैं अब इन वैल्यूओं को याद कैसे करते हैं दोस्तों। ठीक है, तो मैं इन इन वैल्यू सारी वैल्यूओं को आपको अभी याद करा देता हूँ। ठीक है, तो जैसे कि हमको एक से मतलब एक से पाँच तक तो सब पता ही होगा, A B C D E तक तो आपको सबको पता ही होगा। ठीक है दोस्तों, तो अब देखते हैं एफ। एफ को हम दोस्तों कैसे याद करेंगे वो देखते हैं। तो जैसे कि एफ कितने पे आता है दोस्तों, एफ कितने पे आता तुम्हारा, एफ आता तुम्हारा सिक्स पे। तो अगर हम एफ को दोस्तों उल्टा कर दें तो ऐसा ही तो दिखाई देगा, तो एफ सिक्स ऐसे याद हो जाएगा, एफ सिक्स। ठीक है, अगला नंबर आता है आपका जी का। तो दोस्तों जी, अगर हम जी को ऐसे कर दें और ऐसे कर दें तो सात का लग रहा है इसमें। ठीक है, तो जी ऐसे याद हो जाएगा। अगर हम बात करें एच की, तो एच दोस्तों देखो इधर से ऐसे मोड़ दो और ऊपर से भी ऐसे कर दो तो आठ का बन रहा है, तो एच ऐसे याद हो जाएगा। ठीक है, आई को हम कैसे बनाते हैं, ऐसे ही तो बनाते हैं आई को ज़्यादातर आई। ठीक है दोस्तों, तो इसको यूँ कर देते हैं तो कितना हो जाएगा तुम्हारा नाइन हो जाएगा, तो आई ऐसे याद हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब आपको पता होना चाहिए एक वो इजोटी, E J O T Y. ठीक है दोस्तों, इसको याद कर लेना इजोटी। इजोटी में क्या होता है तुम्हारा पाँच के डिफरेंस पे होते हैं, जैसे पाँच, दस, पंद्रह, बीस और पच्चीस। ठीक है, पच्चीस। तो इसमें क्या होता है दोस्तों, ई कितने पे आता है पाँच पे, और एच जे कितने पे आता है दस पे, ओ कितने पे आता है पंद्रह पे, टी कितने पे आता है बीस पे, और वाई कितने पे आता है तुम्हारा पच्चीस पे। तो इससे हमको ई कितने पे पता चल गया पाँच पे, जे पता चल गया दस पे, और ओ पता चल गया पंद्रह पे, टी पता चल गया बीस पे, और वाई पता चल गया पच्चीस पे। ठीक है, तो हम आपको पहले जे, जे कितने पे, दस पे। अब जे के बाद क्या आता है तुम्हारा दोस्तों, के। अब के आता है दोस्तों के। अब के को कैसे याद करेंगे, तो आपने के को अभी आईपीएल में सुना होगा किंग्स इलेवन पंजाब, क्या सुना होगा, किंग्स इलेवन पंजाब। तो इलेवन से यहाँ पे क्या आ गया तुम्हारा, इलेवन आ गया, ठीक है दोस्तों। अब के के बाद आता तुम्हारा एल, एल आता है दोस्तों एल, ठीक है। तो एल को क्या बोलते हैं, मतलब एल कितने पे आता है तुम्हारा, बारह पे आता है। तो एल, एल ऐसे बढ़ने वैसे नहीं निकल रहा, देखो L twelve, L twelve, twelve माने ट्वेल्व, ट्वेल्व कितना बारह, ठीक है दोस्तों। तो कितना हो जाएगा ये बारह हो जाएगा, ठीक है। अब आता तुम्हारा एम, तो एम को क्लॉकवाइज घुमाएंगे तो कैसे आ जाएगा, ऐसे ही तो आ जाएगा। तो तीन पे क्या आता है तुम्हारा, तीन पे तो सी आता है, तो एक डंडा खींच देंगे तो क्या हो जाएगा तेरह, तेरह पे क्या आ जाएगा तुम्हारा एम आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। अब आप बात करते हैं एन की, तो अब एन, एन को स्मॉल में बनाएंगे तो दोस्तों इस ऐसे बनेगा, ठीक है। और इसको उल्टा करेंगे तो कितना चार का दिखाई देगा। अब चार पे डी आता है तो एक डंडा खींच देंगे तो चौदह पे क्या आ जाएगा तुम्हारा एन हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो ऐसे ही अगला अब देखते हैं तुम्हारा ओ, ओ इजोटी के अनुसार कितने तीसरे नंबर का रहा तो पाँच का डिफरेंस है इसमें, तो पाँच तीन पंद्रह, तो ओ कितने पे आता है पंद्रह पे आता है, ठीक है दोस्तों। ओ के बाद आपका आता है तुम्हारा क्या पी, तो पी अगर पी को रिवर्स करेंगे तो सिक्स होगा। अब सिक्स पे आता क्या था तुम्हारा एफ आता था, ठीक है। तो अब सिक्स पे एक एफ आता था तो दोस्तों इसमें अब एफ तो नहीं आएगा पी के स्थान पे, तो यहाँ पे एक डंडा खींच देंगे तो क्या आएगा सोलह, सोलह पे क्या आएगा तुम्हारा पी आएगा, ठीक है। अब चलो देखते हैं अगले पे, तो अगला क्या है तुम्हारा, अब आता तुम्हारा क्यू, ठीक है। तो दोस्तों क्यू आता है, ठीक है। तो क्यू, अब आपको क्यू, क्यू याद कर लीजिए, क्यू कितने पे आता तुम्हारा सत्रह पे, ठीक है। क्यू के बाद आता तुम्हारा आर, आर को भी आप ऐसे कर सकते हैं जैसे आर, तो आर ऐसे और इसको मोड़ दें तो आठ का लग रहा है दोस्तों, ठीक है। तो आपको पता है कि आर आठ पे तो नहीं आती, तो कितने पे आएगी अठारह पे, ठीक है। तो अब बात करते हैं एस की, एस कितना है तुम्हारा एस, अब एस को ऐसे करते हैं तो नौ, नौ लग रहा है दोस्तों नौ, ठीक है। तो एक डंडा खींच देंगे तो कितना हो जाएगा तुम्हारा उन्नीस हो जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं टी की, तो टी इजोटी के अनुसार कितने पे आता है बीस पे। अब टी के बाद जस्ट क्या आता है तुम्हारा यू, तो वो कितने पे आएगा इक्कीस पे, ठीक है दोस्तों। अब आता है तुम्हारा वी, अब वी में देखो एक इधर से लाइन है और एक इधर से है, तो एक और एक कितनी होगी दो, तो दो के दो बार कर दो तो कितना होगा तुम्हारा बाईस हो गया, ठीक है। तो ऐसे ये बाईस भी याद हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। अब डब्लू की बात करते हैं, डब्लू, ठीक है। डब्लू को एंटी क्लॉकवाइज घुमाएंगे तो कितना आ जाएगा तुम्हारा तीन बनेगा, ठीक है। वहाँ पे क्या था बनता तो तेरह था, अब डब्लू तेरह पे तो नहीं हो सकता, तो ये कितने पे होगा तुम्हारा दो लगा देंगे, ठीक है। तो कितने पे हो जाएगा दोस्तों डब्लू तेरह पे हो जाएगा, ठीक है। अब एक्स की बात करते हैं, तो एक्स की बात करते हैं तो एक्स कितना हुआ देखो तुम्हारा, देखो एक दो तीन चार, इसकी कितनी टांग होंगी चार होंगे, ठीक है। तो चार इधर लगा दीजिए। अब चार पे डी आता है, ठीक है, और चौदह पे तो तुमको पता है एन आता है, तो यहाँ पे क्या लगा देंगे दो लगा देंगे, तो कितना हो जाएगा चौबीस। तो चौबीस पे क्या आ जाएगा तुम्हारा एक्स हो जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं वाई की, ठीक है दोस्तों। तो वाई की बात करते हैं तो वाई तुमको पता ही है कितने पे आता है, पच्चीस पे, और जेड कितने पे आता है, छब्बीस पे, ठीक है दोस्तों। तो ऐसे आपको ये वैल्यू याद हो जाएंगे, एक दो बार करोगे तो याद हो जाएंगे, नहीं वैसे क्वेश्चन में ही याद हो जाएंगे, ठीक है। तो आप इसको देखते चलिए, ठीक है। अब जैसे कि मैं आपको पूछूं एम कितने पे आता है दोस्तों, तो एम बता सकते हैं आप, एम कितने पे आता है, तो एम कितने पे आता है, क्लॉकवाइज घुमाएंगे तीन का बन रहा तो तीन का एक, ठीक है। एम कितने पे आएगा, तेरह पे आएगा, ठीक है। अब डब्ल्यू की बात करेंगे तो कितना हो जाएगा तुम्हारा, एंटी क्लॉकवाइज घुमाएंगे तो तीन आ जाएगा, और इस पर एक तो लगाएंगे नहीं, कितना लगाएंगे, दो लगाएंगे, ठीक है। तो कितना हो, तीस हो जाएगा। अगर हम एक्स की बात करें तो एक्स में क्या बताया था आपको, एक दो तीन चार, चार बताया था और दो लगा देंगे, ठीक है। तो कितना हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। अगर हम बात करें टी की, तो टी एच के अनुसार कितने पे आता था तुम्हारा, बीस पे, ठीक है। अगर यू की बात करें तो दोस्तों यू कितने पे आ जाएगा तुम्हारा, टी के बाद आता है यू, तो कितने पे आ जाएगा, इक्कीस पे, ठीक है। ऐसे ही हम और अक्षरों की बात करें, जैसे कि जैसे कि दोस्तों जी कितने पे आता है, जी, तो जी मैंने बताया था आपको, यू का लगा दो कितना हो जाएगा तुम्हारा, सात हो जाएगा, ठीक है। अगर एच की बात करें तो एच कितने पे आता है, एच दर से मोड़े दर से मोड़े कितना हो गया तुम्हारा, आठ हो गया, ठीक है। आई की बात करें तो आई कितने पे आता है दोस्तों, आई ऐसे बनाए तो कितना हुआ, नौ हो गया, ठीक है। जे की बात करें तो जे कितने पे आता है, जोटी के अनुसार दस में पे आता है, ठीक है। तो आपको ये प्लेस वैल्यू लेटर लेटरों की प्लेस वैल्यू आपको अच्छी तरह से <clears throat> समझ आ गई होंगी और आप इसको अच्छी तरह से याद भी कर लेंगे, ठीक है दोस्तों। तो चलते हैं अब इन अब अपोजिट लेटर, अपोजिट लेटरों को देखेंगे, क्योंकि अपोजिट लेटर से भी क्वेश्चन बहुत सारे पूछे जाते हैं, तो आप इनको अपोजिट लेटरों को भी अब अच्छी तरह से देख लें, ठीक है। तो चलो देखते हैं अपोजिट लेटरों को, ठीक है दोस्तों। तो अपोजिट लेटरों को देखने के लिए लिखे देते हैं यहाँ पे, ठीक है। A B C D E F G H I J K K L M, ठीक है। तो मैं यहाँ से स्टार्ट करता हूँ, N O P Q R S T U V W X Y Z, ठीक है दोस्तों। ये हो गई आपकी प्लेस वैल्यू। अब दोस्तों प्लेस वैल्यू हो गई है, ठीक है। तो अब हम देखते हैं इनको, अब इनको कैसे याद करेंगे, इनको भी याद करने की ट्रिक है दोस्तों, ठीक है। तो अब ऐसे याद करेंगे जैसे कि ए और जेड की प्लेस वैल्यू क्या होगी, तो दोस्तों इसको याद कर लेंगे आज से, कैसे याद कर लेंगे, आज, ठीक है। और बी और वाई को कैसे याद कर लेंगे, बाई, तो बी और वाई, तो बाई हो गया। अब जैसे सी और एक्स, अब सिक्स की क्या होता है, एस आई एक्स, तो आप कोरिलेट कर लीजिए सिक्स, इसके सिक्स की क्या हो जाएगी तुम्हारी सी आई एक्स, ऐसे कोरिलेट कर लीजिए, पर होती एस आई एक्स ही है, ठीक है। तो इसमें क्या हो जाएगा तुम्हारा सी आई एक्स, तो जैसे एक्स जब हमको याद करने के लिए कर रहे हैं, ठीक है, तो ऐसे ही पढ़ लेंगे इसको सिक्स, तो सी और एक्स, ठीक है।
अब देखो इसमें अगला आता है तुम्हारा डी और डब्लू, तो डी और डब्लू को याद कर लेंगे हम ड्यू से, डी ई डब्लू, ठीक है, ड्यू, तो ड्यू से याद हो जाएगा। और ई और वी को याद कर लेंगे हम इवनिंग, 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 ठीक है, तो इवनिंग से ई और वी आ जाएगा, आपको याद हो जाएगा। और एफ यू को याद कर लेंगे fuel, fuel, F U fuel, F U fuel, F U fuel, ऐसे दो चार बार पढ़ोगे आप तो अपन को अपने आप याद हो जाएगा, ठीक है। अब जैसे अगला देखते हैं आपको G T, G T road, G T road किसने बनाया? शेरपा, शेरशाह सूरी ने। तो G T, G T, G T ऐसे पढ़ लेंगे दो चार बार, आपको अपनी तरफ से ही आप में याद हो जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं अगले पे, तो ये अगला क्या है तुम्हारा high school, high school, high school, high school, ठीक है दोस्तों। ऐसे ही अगला कौन सा तुम्हारा Indian railway, Indian railway, I और R, I R Indian railway, ठीक है। और देखते हैं अगला, तो ये क्या है तुम्हारा Jack Queen, Jack Queen, Jack Queen, Jack Queen. और ये क्या है तुम्हारा पी, पी के या के पी, के पी या पी के, पी के पे फिल्म देखी होगी आपने, पी के, पी के, ठीक है दोस्तों। अब इसमें क्या कहते हैं light on, light on, light को ऑन करो, लाइट ऑन, लाइट ऑन, ठीक है। और ये क्या है तुम्हारा नरेंद्र मोदी, नरेंद्र मोदी, ठीक है दोस्तों। तो यही है आपके ट्रिक। इसमें क्या थी तुम्हारी आज, इसमें क्या थी तुम्हारी बाय, और इसमें क्या थी सिक्स, और इसमें dew, evening, fuel, GT road, ठीक है, हाई स्कूल और इंडियन रेलवे, जैक क्वीन और केपी या पीके और लाइट ऑन और नरेंद्र मोदी, ठीक है दोस्तों। तो अब आपको ये, ये भी आपको याद हो गई होंगे, ठीक है। तो मैं अब आपको देख बता पूछता हूँ इसमें कुछ, तो देखते हैं दोस्तों। अब जैसे कि बताओ आप एल, एल का क्या होगा अपोजिट लेटर एल का, ठीक है दोस्तों। तो एल का अपोजिट लेटर क्या था अभी, अब अभी आपने हमने बताया था, तो क्या था लाइट ऑन, तो लाइट ऑन, एल का अपोजिट नंबर क्या होगा लाइट ऑन, ठीक है। अगर एम की बात करें, एम की, तो एम का अपोजिट नंबर क्या था नरेंद्र मोदी, तो एन हो गया, ठीक है दोस्तों। अगर हम बात करें पी की, तो पी का अपोजिट नंबर क्या था दोस्तों, पी का अपोजिट नंबर, ठीक है, तो पी का अपोजिट नंबर था के पी या पी के, तो के पी के आ गया, ठीक है दोस्तों। तो अब आपको बात करें आई, जैसे आई का अपोजिट नंबर, आई का opposite number Indian railway, Indian railway. जैसे बात करें हाई स्कूल, एच का अपोजिट नंबर हाई स्कूल, ठीक है दोस्तों, एच का अपोजिट नंबर कितना हो गया हाई स्कूल। अगर बात करें जे की, अब अगर बात करें दोस्तों जे की, तो जे का क्या होगा जैक क्वीन होगा, क्या होगा जैक क्वीन। अगर बात करें सी की, तो सी का क्या होता है सिक्स, सी और एक्स, ठीक है दोस्तों, क्या हो गया सी और एक्स। अगर बात करें डी की, तो डी का क्या था तुम्हारा ड्यू, डी डब्ल्यू ड्यू, ठीक है दोस्तों। तो आपको मुझे उम्मीद है कि दोस्तों आपको ये लेटर, अपोजिट लेटर और लेटर प्लेस वैल्यू आपको याद हो गई होंगी। ठीक है दोस्तों, जैसे कि आप बता सकते हैं अभी और एक और, जैसे ऐप का बताओ दोस्तों, ऐप का क्या होगा तुम्हारा, ऐप का अगर बार बार इनको करते चलोगे आप अपने तरफ से ऐसे ही एक दो बार कर लोगे, आपको अपनी तरफ से अच्छी तरह से याद हो जाएंगे। ठीक है, ऐप का क्या था तुम्हारा फ्यूल, तो ऐप का क्या हो जाएगा तुम्हारा एफ और ह्यू, ये होगी तुम्हारी अपोजिट वैल्यू। ठीक है दोस्तों, तो मैंने आज आपको इस वीडियो में अपोजिट वैल्यू लेटरों की और प्लेस वैल्यू लेटरों की आपको बता रखी है। ठीक है दोस्तों, अब आपको हम अक्षर कोडिंग या फिर अक्षर कोडिंग से आपको अगली वीडियो में आपको कंटिन्यूसली इनको कॉन्सेप्ट विद एग्जांपल सहित और क्वेश्चन सहित आपको बताते चलेंगे। ठीक है दोस्तों, और वीडियो को आप अच्छी तरह से पूरा ज़रूर देखें। ठीक है दोस्तों, अगर समझ में नहीं आए कोई भी कोई भी क्वेश्चन वगैरह तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। ठीक है, तो कल से हम रेगुलर चलेंगे विद कॉन्सेप्ट और क्वेश्चन के साथ। ठीक है दोस्तों, तो चलो चलते हैं, आज इस वीडियो में इतना ही। दोस्तों प्लेस वैल्यू और अपोजिट वैल्यू ज़रूर याद रखें। ठीक है, ठीक है दोस्तों।